हाँ जी, नमस्कार साथियों, एक बार पुनः आप सभी का हार्दिक स्वागत अभिनंदन है। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि हर रोज़ सुबह छः बजे अपनी क्लास जो है वो आपको देखने को मिल रही है और उसी प्रकार आज की क्लास के अंदर हम अपना नया प्रश्न लेकर आए हैं। और पिछली क्लास में आप सभी का बहुत अच्छा प्यार देखने को मिला और बहुत अच्छे अच्छे कमेंट किए थे। और एक और मैं आपसे वादा करता हूं कि इस महीने के, हर महीने के लास्ट जो तारीख होगी ना, उस दिन आपके जो कमेंट है उन कमेंटों के ऊपर एक वीडियो बनाएंगे। जो सबसे अच्छा कमेंट करेगा, सबसे अच्छा जो, उस जो प्रश्न आपसे पूछा गया उसके ऊपर सबसे अच्छी तरह से जो विवरण लिखेगा ना, उसका नाम मैं क्लास के अंदर जरूर लूंगा। तो आज की क्लास का अपना प्रश्न जो है वो आपके सामने आपकी मोबाइल स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है कि खानवा युद्ध में भीषण घायल हो जाने के बाद सांगा का स्थान किसने लिया था। कॉपी पेन लेकर बैठ जाइएगा, इस प्रश्न को अपनी कॉपी में नोट जरूर करना, क्योंकि मैं वादा करता हूं कि तीन सौ पैंसठ का मतलब है एक हज़ार प्रश्न, और एक हज़ार प्रश्न का मतलब है कि हिस्ट्री का कोई प्रश्न बाहर नहीं जाएगा, गारंटी है ये। तो खानवा युद्ध में भीषण अकाल हो जाने के बाद में सांगा का स्थान जो है वो किसने लिया था। इसमें ऑप्शन नंबर ए के अंदर आपको दिखाई दे रहा है हसन खां मेवाती का नाम। ऑप्शन नंबर ए में आपको हसन खां मेवाती दिखाई दे रहा है। ऑप्शन बी के अंदर शलहदी तंवर दिखाई दे रहा है। ऑप्शन सी में जाला अज्जा दिखाई दे रहा है। ऑप्शन नंबर डी में महमूद लोदी दिखाई दे रहा है। तो आप इसमें से आपको ये बताना है कि खानवा के युद्ध में घायल हो जाने के बाद में जो है वो राणा सांगा का स्थान किसने लिया था। तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो ये खानवा का युद्ध है साथियों, खानवा का जो युद्ध था ये कब होता है? सत्रह मार्च पंद्रह सौ सत्ताईस को होता है। सत्रह मार्च पंद्रह सौ सत्ताईस को अपना कौन सा युद्ध हुआ था? खानवा का युद्ध हुआ था। और ये वही खानवा का युद्ध है जिसको डॉक्टर गोपीनाथ शर्मा ने, जिसकी तारीख जो है वो सोलह मार्च पंद्रह सौ सत्ताईस बताई थी। और खानवा स्थान कहाँ पर पड़ता है? तो खानवा स्थान पड़ता है रूपवास भरतपुर के अंदर। एक तहसील जिसका नाम है रूपवास, और रूपवास तहसील कहाँ पर पड़ती है? तो रूपवास पड़ती है भरतपुर में। खानवा का मैदान रूपवास भरतपुर में है और यहाँ पर एक नदी भी बहती है और उस नदी का नाम भी आप ध्यान रखना, उस नदी का नाम क्या है? गंभीर। कौन सी? गंभीर। एक नदी है गंभीरी, एक नदी है गंभीर। और खानवा का मैदान जो है तो कौन सी नदी के किनारे है? तो गंभीर नदी के किनारे। खानवा का युद्ध सत्रह मार्च पंद्रह सौ सत्ताईस को होता है और यह युद्ध राणा सांगा और बाबर के मध्य हुआ था। यह युद्ध किस किस के मध्य होता है? तो यह युद्ध होता है राणा सांगा, एक तरफ राणा सांगा थे, एक तरफ राणा सांगा थे और दूसरी तरफ थे मुगल बादशाह बाबर। इस बाबर और राणा सांगा में यह जो भीषण युद्ध हुआ था इसका नाम है खानवा का युद्ध और यह रूपवास भरतपुर के अंदर हुआ था। इसमें प्रश्न ये पूछा है कि सांगा जब घायल हो गए थे तो सांगा के स्थान पर युद्ध किसने लड़ा था या सांगा का राजमुकुट धारण करके युद्ध किसने किया था।
ध्यान रखना कि सांगा ने इस खानवा के युद्ध में जिस प्रथा का प्रयोग किया था उस प्रथा का नाम था पाती परवन प्रथा। पाती परवन या पाती पेरवन प्रथा थी। और ये पाती परवन या पाती पेरवन प्रथा क्या होती है? पाती का मतलब पत्र होता है और परवन का मतलब होता है भेजना, कि पत्र भेजकर राजाओं को राणा सांगा ने आमंत्रित किया था इस युद्ध के अंदर। और राणा सांगा के साथ में इस युद्ध में सात राजा थे, नौ इसमें राव थे, एक सौ चार इसमें क्या थे, सामंत थे। राणा सांगा जो थे, इस राणा सांगा के साथ में पाती परवन प्रथा के तहत सात राजा, नौ राव और एक सौ चार सामंत थे। और इनमें से अलग-अलग रियासतों से, जैसे मारवाड़ से, मारवाड़ से राणा सांगा की सहायता करने मालदेव आए थे। मारवाड़ मालदेव, तो मारवाड़ से कौन आए थे? मालदेव आए थे। और बीकानेर से कौन आते हैं? तो साथियों बीकानेर से आए थे कल्याणमल। बीकानेर से कल्याणमल राणा सांगा की सहायता करने आते हैं। और आमेर से राणा सांगा की सहायता करने, आमेर से राणा सांगा के साथ में इस युद्ध में पृथ्वीराज थे। आमेर से पृथ्वीराज थे। सादड़ी से इस युद्ध में राणा सांगा के साथ में झाला अज्जा थे। सादड़ी से कौन थे राणा सांगा के साथ में? तो झाला अज्जा सादड़ी से थे। और गोगुंदा से राणा सांगा के साथ में कौन थे? तो गोगुंदा से राणा सांगा के साथ में झाला सज्जा थे। झाला सज्जा जो है ये राणा सांगा के साथ में गोगुंदा से थे। राणा सांगा के साथ में मेव से हसन खां, मे, मेव से जो राणा सांगा के साथ में था जिसका नाम था हसन खां मेवाती, हसन खां मेवाती था। मेव से राणा सांगा के साथ में हसन खां मेवाती भी था। और इसके अलावा राणा सांगा के साथ में जो है वो इडर से कौन थे? तो इडर से राणा सांगा के साथ में भारमल थे। इडर से राणा सांगा के साथ में भारमल थे। और चंदेरी से राणा सांगा के साथ में मेदिनी राय थे। चंदेरी से राणा सांगा के साथ में साथियों मेदिनी राय थे। और भरतपुर से राणा सांगा के साथ में अशोक परमार थे। भरतपुर से कौन थे? अशोक परमार थे। और इसके अलावा राणा सांगा के साथ में जो है वो सिरोही से कौन थे? सिरोही से अखेराज देवड़ा थे। सिरोही से कौन थे? अखेराज देवड़ा थे। और अखेराज देवड़ा को उड़ना अखेराज के नाम से भी जाना जाता है। राणा सांगा के साथ में मेड़ता से वीरमदेव और रतन सिंह थे। मेड़ता से राणा सांगा के साथ में एक वीरमदेव थे, एक रतन सिंह जो थे ये मेड़ता से थे राणा सांगा के साथ में। सलुम्बर, सलुम्बर के अंदर चुंडावत थे, सलुम्बर में चुंडावत थे और चुंडावत जिसका नाम था रतन सिंह चुंडावत। इस युद्ध में राणा सांगा के साथ में सलहदी तंवर भी थे, महमूद लोदी, सिकंदर लोदी का भाई था महमूद लोदी, ये भी इस युद्ध में राणा सांगा के साथ में था। और इस सलहदी तंवर जो था इसने राणा सांगा के साथ में खानवा के युद्ध में विश्वासघात किया था।
राणा सांगा के साथ में सलहदी तंवर ने विश्वासघात किया था और झाला अज्जा जो था इसने राज मुकुट धारण करके, राज मुकुट धारण करके युद्ध किया था। किसके स्थान पर? राणा सांगा के स्थान पर युद्ध किया था। हसन खां मेवाती ये हरावल सेना का नेतृत्व करते हैं, हरावल सेना का नेतृत्व करते हैं। और हरावल जो भाग होता है ये सबसे आगे के भाग को हरावल भाग कहा जाता है। और इस हरावल भाग में हसन खां मेवाती भी थे और हसन खां मेवाती के साथ साथ आपके सलूम्बर के रतन सिंह चुंडावत भी है, क्योंकि सलूम्बर के जो राजपूत थे इनको, अ, जो है वो अपने हरावल भाग में लड़ने का क्या था, अधिकार था। तो राणा सांगा जो थे, इस राणा सांगा का राजमुकुट धारण करके युद्ध किसने लड़ा था या सांगा के स्थान पर लड़े कौन थे? तो इसका सही उत्तर जो है वो झाला अज्जा आएगा। झाला अज्जा जो थे ये राणा सांगा के स्थान पर, अ, युद्ध के अंदर लड़ते हैं। और अगली क्लास में आपको एक प्रश्न दिया जाता है, एक आपका जो प्रश्न है वो आपको कमेंट बॉक्स में जिसका जवाब देना है कि खानवा के युद्ध में घायल होने के बाद में सांगा को युद्ध स्थल से बाहर किसने निकाला था, सांगा को युद्ध स्थल से बाहर किसने निकाला था, युद्ध स्थल से बाहर किसने निकाला था, ये आपके लिए प्रश्न है। और जो इस प्रश्न को अच्छे से लिखेगा, अच्छे से इसका उत्तर निक-, अ, लिखेगा, उस बच्चे का नाम जो है वो कमेंट बॉक्स में, अ, अपनी अगली क्लास के अंदर उसका नाम जो है वो जरूर लिया जाएगा। यानी कि जब, अ, इस महीने की लास्ट तारीख आएगी तो उसमें उसका नाम जरूर लेंगे। तो आज की क्लास के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं अगली क्लास में एक अगले प्रश्न के साथ में। धन्यवाद।